के नई वीडियो में आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड, जैसा कि आप देख सकते हैं, ये हमारे सामने प्लेटिना जो है ओल्ड मॉडल का इंजन है, इसका फिटिंग का पार्ट टू है। तो इसमें हम आपको बताने वाले हैं कि इसका सिलेंडर ब्लॉक और जो है टाइमिंग किस तरह से इसका मिलाया जाता है। तो पूरा मैं आपको कंप्लीट इस वीडियो में जानकारी देने वाला हूँ। तो वीडियो अगर आपको जरा सा भी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। साथ में चैनल पे पहली बार आए फ्रेंड तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि आपको हमारे चैनल पे बाइक से रिलेटेड वीडियो मिलती रहती है। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, इसको फिट करने से पहले ये हमें पैकिंग देना है। तो इसको पैकिंग को हमें देने से पहले रेसी बॉन्ड हमें दे देना है थोड़ा नीचे, ताकि जो है पैकिंग लीकेज की प्रॉब्लम ना आए। तो चलिए इसको मैं करने के बाद में यहाँ से इसको दे देता हूँ। ऐसे करके हमें करना है। ऐसे करने के बाद में हमें इस तरह से दे देना है और उसके बाद में लाना है हमें इसका जो है सिलेंडर ब्लॉक जो किट है, जो है जो है न्यू ब्लॉक किट जो हमारे सामने है, इसको हमें असेंबल करना है। तो चलिए किस तरह से इसको करना है, चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। सबसे पहले आपको क्या करना है कि यहाँ से इस पिन को ऐसे बाहर की तरफ करना है, या तो चलिए मैं निकाल ही लेता हूँ और यहाँ से लाके मैं सेट करता हूँ और फिर मैं आपको दिखाता हूँ कि किस तरह से आपको करना है। तो सबसे पहले ऐसे आपको ऊपर से लाना है। तो चलिए थोड़ा फंसा ही लेता हूँ, नहीं तो क्या होगा कि बाद में फंसाने में भी प्रॉब्लम हो सकता है। तो यहाँ से हमको लाना है और ऐसे करके और कनेक्टिंग रॉड को बीच में करना है। पहले इसके बीच से हमें ये डाल देना है सावधानीपूर्वक। तो चलिए मैं करता हूँ थोड़ा सा। तो दोस्तों यहाँ पे पिन को बिठाने के बाद में यहाँ पे लॉक लगाना होता है। तो चलिए मैं थोड़ा सा आपको कैमरा को पास में करके दिखा देता हूँ, क्योंकि कैमरा को होल्ड करने में थोड़ा प्रॉब्लम हो रहा है। तो यहाँ पे जो है लॉक लगेगा तो इस पिस्टन का, तो लॉक किस तरह से रहता है चलिए उसको दिखाता हूँ। इस तरह से लॉक रहता है और पिस्टन में किस तरह से लॉक बिठाया जाता है इसके बारे में मैंने वीडियो बनाया हुआ है, उसको भी आप देख सकते हैं जाके हमारे चैनल पे। बाकी चलिए मैं यहाँ पे कपड़ा दे देता हूँ ताकि पिस्टन का जो लॉक है इसके इंजन के अंदर गिरने ना पाए, और इसको मैं लगा के फिर दिखाता हूँ। करने के बाद में हमें यहाँ पे रेसी बॉन्ड देना है। रेसी बॉन्ड को पैकिंग पे दोनों साइड से मैं दे देता हूँ। उसके बाद में यहाँ पे रख के इसको हेड का फिटिंग हम करेंगे। तो चलिए इस पर रेसी बॉन्ड दे देते हैं पहले, उसके बाद में आगे का प्रोसेस दिखाते हैं। तो गाइस इसको करने से पहले यहाँ पे आपको यहाँ पे इस तरह से डबल बुश लगता है, इसको आपको लगाना ज़रूरी होता है, क्योंकि ये पैकिंग को साइड से बेसाइड नहीं करता, नहीं तो अभी जहाँ पे लगाएंगे आप तो इधर उधर कर देगा ये। तो कुछ इस तरह से आपको देखना होता है। तो ऐसे करके आपको रखना है। ये इधर जो कट बना हुआ है यहाँ पे देख सकते हैं इसका घाट है, तो यहाँ पे इसको रखना है ऐसे करके। तो यहाँ पे ऐसे लगाना है आपको और इसको आके यहाँ पे सेट कर देना है ऐसे, ये देख सकते हैं। तो ये लोहे का होता है। तो चलिए मैं थोड़ा सा सेट कर देता हूँ इसको।
तो दोस्तों इसको यहाँ पे फिट करने के बाद में हमें कुछ इस तरह से हेड का फिटिंग करना है। इधर भी एक डबल बुश दिया हुआ है तो इस कोने पे जाके लगेगा ये। तो कुछ इस तरह से लेके जाके सेंटर पे हमें इस तरह से रखना है। तो चलिए मैं इसको रखता हूँ सही जगह पे, ऐसे करके। जब ये सेंटर पे जाएगा तो इजीली तरीके से बैठ जाएगा। तो इसको हमें यहाँ से ऐसे दे देना है सेंटर पे, देख सकते हैं इसे थोड़ा सा हमें बिठा लेना है क्योंकि इधर जो डबल बुश अच्छे से बैठ नहीं रहा है। देख सकते हैं कि हमारा ये यहाँ पे बिठ चुका है। यहाँ पे इसके बाद में स्टड का बोल्ट जो हमें इसको फुल टाइट करना है। तो चलिए इसको मैं कंप्लीट टाइट करता हूँ। दो बोल्ट इस तरह से रहता है, दस नंबर का स्टड का बोल्ट जो है एक यहाँ पे लगता है और एक यहाँ पे। सबसे पहले हमें इसे टाइट करना होता है और उसके बाद में चारों यहाँ पे बारह नंबर का जो यहाँ पे बड़ा वाला स्टड लगता है तो इसको भी हमें देना है। सभी के साथ एक एक वाइसर रहेगा और इसके साथ वाइसर नहीं रहता है। इस तरह से करने के बाद में इसको हमें पूरा फुल टाइट कर देना है गोटी की मदद से, ज़रा सा भी इसको लूज हमें नहीं छोड़ना है। तो फ्रेंड इसको हमने पूरा टाइट कर लिया है सभी बोल्ट को। उसके बाद में हमें ये ऑयल पंप का जो है, जो ऑयल पंप का यहाँ पे पाइप यहाँ पे अटैच करना है। इस पर हमें नीचे और ऊपर दोनों वाइसर देना है यहाँ पे ऐसे। अगर हम यहाँ पे वाइसर नहीं देंगे तो क्या होगा कि इससे जो है लीकेज की हमारे जो है समस्या हो सकती है बाइक में। तो इसको हमें पैकिंग दे के उसके बाद में हमें फंसाना रहता है। तो ये बोल्ट हमारा किस तरह से रहता है देख सकते हैं, इसके अंदर होल है इस तरह से, यहाँ पे भी होल है। तो इस तरह से हमें साफ़ कर लेना है इसको और यहाँ पे लाके हमें अटैच करना है। तो कुछ इस तरह से आएगा, यहाँ पे आके जुड़ेगा। तो चलिए मैं इसके वाइसर को यहाँ पे देता हूँ दिखाओ का। तो यहाँ पे लाके इस तरह से करना है। तो चलिए थोड़ा सा इसको सेंटर में कर लेता हूँ। तो यहाँ पे फंस गया है। यहाँ पे फंसाने के बाद में इसको हमें फुल दस नंबर के यहाँ पे गोटी की मदद से इसको पूरा टाइट कर लेना है। इसको ज़रा सा लूज नहीं छोड़ना है, नहीं तो यहाँ से जब लीकेज होने लगा इंजन ऑयल। देख सकते हैं ये हमारा ये कंप्लीट यहाँ से हो चुका है। तो गाइस इसके लिए हमें टाइमिंग चैन को यहाँ से डालना है। इसके बाद में टाइमिंग चैन को फंसाना ज़रूरी हो गया है अब। इसके बाद में हम टाइमिंग को मिलाएंगे। तो चलिए इसको मैं अंदर पुश करता हूँ कि ताकि ये अंदर पहुँच जाए नीचे की साइड। तो थोड़ा सा मैं इसे कर लेता हूँ। तो गाइस देख सकते हैं यहाँ पे हमारा टाइमिंग चैन यहाँ पे आ चुका है इस तरह से। और यहाँ पे लाने के बाद में इसको हमें इस तरह से इसके अंदर डाल देना है।
ऐसे करके थोड़ा सा गाइड हमारा ये थोड़ा सा फंसता है, चाहे तो इसको हम खोल के बिठा सकते हैं, लेकिन खोलने की ज़रूरत नहीं है, ये बैठ जाएगा। तो हमें इसको सिर्फ अंदर कर लेना है, अच्छे से बिठा लेना है। तो दोस्तों देख सकते हैं कि यहाँ पे हमारा यहाँ पे जो है पे लॉक है, यहाँ पे निशान बना है, लॉक का निशान हमारा यहाँ पे आना चाहिए। इस तरह से अगर आप मिलाते हैं, यहाँ पे देख लीजिए एरो बना हुआ है, साथ में ऊपर भी यहाँ पे एरो बना हुआ है। इसका जो टाइमिंग जो है कुछ इस तरह से रहता है। ये कट जो हमारा ये यहाँ पे रहता है एकदम से, केम हमारा फ्री होना चाहिए। देख सकते हैं आगे पीछे हिल रहा है। यहाँ पे करके हमें इस वाले को एकदम से ऐसे सीध पे लाना है। तो चलिए इसके अंदर मैं फंसा के उसके बाद में सीध पे करके फिर मैं दिखाता हूँ कि इसका परफेक्ट टाइमिंग कैसा होता है। तो इसका टाइमिंग आप देख सकते हैं यहाँ पे है। अभी यहाँ पे होने के बाद में देख सकते हैं यहाँ पे एकदम परफेक्ट एकदम सीध पे है। तो इस तरह से आपको टाइमिंग मिलाना है, देख सकते हैं आप एकदम से सीध में है। तो यहाँ पे मिलाने के बाद में आपको कुछ इस तरह से ये बोल्ट रहता है, देख सकते हैं बारह नंबर का, यहाँ पे आपको इस तरह से वाइसर लगा रहता है। तो इसको करने के बाद में इसको आपको टाइट फुल कर देना होता है। तो चलिए इसको मैं कर लेता हूँ। हमको कुछ इस तरह से फंसा के उसके बाद में इसको टाइट करना है और कोई जुगाड़ इसमें नहीं लगाना है। और चलिए इसको टाइट कर देते हैं, ये टाइट हो चुका है अभी। उसको करने के बाद में हमें इसका कॉयल प्लेट को लगाना है, तो इसको हमें रेसी बॉन्ड दे देना पहले अच्छे से। फ्रेंड इसको हमें कॉयल प्लेट को देने से पहले यहाँ पे एक लॉक लगता है, हमसे गलती हो जा रहा था तो हमें ध्यान में आ गया कि यहाँ पे हमने लगाया नहीं, क्योंकि नहीं लगाते तो फिलहाल कुछ होता नहीं, लेकिन ये सपोर्ट करके रखता है कि टाइमिंग चेन अगर लूज भी हो जाए तो ये बाहर नहीं निकलने देता, यहाँ पे इसको दाब के रखता है। तो चलिए इस बोल्ट को दोनों को हम टाइट कर लेते हैं, स्क्रू है दोनों। तो उसको करने के बाद में हमें देख सकते हैं ये टाइट हो चुका है। इसके बाद में हमें इस तरह से इसका जो है कॉयल प्लेट को लाना है। इसको यहाँ पे देने के बाद में इस तरह से रहता है, पाँच नंबर का एल की तीन रहता है, इसके साथ में वाइसर लगता है। तो हमें तीनों को ऐसी इस तरह से लगा के और इसको फुल टाइट कर देना है। वाइसर इसलिए लगता है ताकि इसमें लीकेज की ना संभावना रहे कहीं इसकी, क्योंकि यहाँ पे पूरा ऑयल नहीं आता है और ऑयल आना भी नहीं चाहिए, नहीं तो आएगा तो जिससे क्या होगा कि यहाँ पे समस्या हो जाएगी। फिर उसको हमने टाइट अच्छे से कर लिया है तीनों बोल्ट को। और उसके बाद में हमें न्यूट्रल का जो यहाँ पे है, न्यूट्रल का जो हमें ये पिन फंसाना है, इसको हमें अच्छे से लगा देना है, ऐसे यहाँ पे दिया हुआ है। तो सिर्फ हमको इसे पुश कर देना है, ये बैठ जाएगा। देख सकते हैं ये बैठ गया है हमारा। तो फ्रेंड उसको करने के बाद में हमें इसको लॉक को देना है यहाँ पे मैग्नेट का, इस तरह से हमें बिठा लेना है अच्छे से। दोस्तों हमें इस लॉक को बिठाने के बाद में हमें इस मैग्नेट को बिठाना है, तो हमें इसके लॉक के सेंटर पे करके रखना है ऐसे।
ऐसे हमें करके, और इसके बाद में हमें चौदह नंबर का यहाँ पे बोल्ट लगता है। तो चलिए इसको मैं लगाता हूँ और ये इसके साथ में वाइसर पहले देना है। उसके बाद में हमें मैग्नेट को इस, इस तरह से स्टॉपर की मदद से पकड़ के और इसको फुल टाइट करना है। तो चलिए इसको मैं करता हूँ। तो फ्रेंड इसको हमने कंप्लीट कर लिया है। इसको करने के बाद में हमें इस चैम्बर को लगाना है। तो इससे पहले हमें रेसी बॉन्ड को दे देना है। पैकिंग इसका सही था इसलिए हमने इसको निकाला नहीं, क्योंकि निकालने में भी प्रॉब्लम होता है। तो इसको रहने देते हैं और इसको रेसी बॉन्ड अच्छे से देते हैं। उसके बाद में इसमें फिटिंग करते हैं। चलिए तो इसको रेसी बॉन्ड देने के बाद में हम मैं इसको चैम्बर को सेट करता हूँ इस तरह से। तो चलिए सॉरी फ्रेंड, इसको करने से पहले मैं इसको कर लेता हूँ, इसका जो है जो है ऑयल सील चेंज कर लेता हूँ ताकि लीकेज की प्रॉब्लम ना रहे, क्योंकि हमने निकाला है और फिर से फिट किया है तो हो सकता है लीकेज करे। तो चलिए कर लेता हूँ। तो फ्रेंड हमने इसका ऑयल सील चेंज कर दिया है। इसके बाद में हम इसका फिटिंग करते हैं चैम्बर, और ये हो गया हमारा चैम्बर। तो फ्रेंड इसको करने के बाद में देख सकते हैं यहाँ पे पैकिंग हमने दे दिया है और लाते हैं, सिर्फ हमें यहाँ पे बिठाना है ऐसे करके। ऐसे करने के बाद में हमें दो बोल्ट लगता है, आठ नंबर का यहाँ पे दिया हुआ है। तो दोनों बोल्ट को हमें यहाँ पे टाइट करना है, एक समान बोल्ट दोनों रहता है। तो इस तरह से है। तो इन दोनों बोल्ट को हमें फंसा के और टाइट पूरा कर लेना है। तो चलिए इसको टाइट कर लेता हूँ। तो वहाँ सब कुछ करने के बाद में यहाँ पे थोड़ा सा रेसी बॉन्ड हमने दे दिया है और उसके बाद में हमें इस टेंशनर को लगाना है। इसको पहले हमने लॉक कर लिया है और देख सकते हैं इस पर एरो का निशान बना है ऊपर की तरफ, इसको यहाँ पे रखना है ऐसे। ऐसे करने के बाद में हमें इसके बाद में इस पर बोल्ट हमें देना है दो। तो चलिए इसका मैं बोल्ट टाइट कर लेता हूँ इस तरह। अभी हमारा ये कंप्लीट हो चुका है। इसके बाद में हमें जो है इसका जो है पाइप, इसका जो है ऑयल सील, इसका भी हमें चेंज कर देना है, इस पॉकेट सील। तो इसका ऑयल सील भी नया लगा के उसके बाद में पूरा मैं इंजन को बॉडी के ऊपर चढ़ा के गाड़ी पे, उसके बाद स्टार्ट करके फिर दिखाता हूँ कि कैसी हमारी गाड़ी की आवाज़ है, कैसा क्या है।
फ्रेंड जैसा कि आप देख सकते हैं कि अभी
हमारा बाइक है एकदम से रेडी हो चुका है और एकदम से अभी चालू करने की हालत में है। तो चलिए अभी हम दो चार किक को पहले मार लेंगे ताकि इसके ऊपर जो है इंजन के ऊपर थोड़ा सा ऑयल चढ़ जाए। उसके बाद में हम इसको किक को फिर से प्रेस करके स्टार्ट करेंगे। तो चलिए पहले कर लेते हैं, उसके बाद में स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि हमारा अभी गाड़ी रेडी हो चुका है। तो चलिए मैं स्टार्ट करके दिखाता हूँ आपको। आप देख सकते हैं इंजन का साउंड कैसा है।
आपको इंजन का साउंड शायद अच्छे से सुनाई पड़ रहा होगा। तो इंजन का साउंड बहुत ही बेहतर आया हुआ है इस, क्योंकि जो जिस हिसाब से हमने काम किया है उसमें कोई भी शिकायत नहीं है। तो अभी हम चला के भी देखेंगे, थोड़ा सा चला देते हैं, थोड़ा सा गर्म हो जाए उसके बाद में लेके जाएंगे हम, उसको चला के भी टेस्ट करेंगे। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा? अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। साथ में चैनल पे पहली बार आए फ्रेंड तो चैनल को भी सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, क्योंकि आपको हमारे इस चैनल पे बाइक से रिलेटेड वीडियो मिलती रहती है। तो चलिए वीडियो को एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब।